और लेट चाहिक इट आउट गाईस स्वागद आपका स्टोन टेक में दोस्तों वीवो ने फाइनली अपना एक और किलर स्पेक्स वाला 5G स्मार्टफून इंडिया में लॉंच कर दिया है जो कि वीवो एक्स हंट्रेट तो आज किस वीडियो में हम बात करेंगे वीवो एक् भी कर देना तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस मूबाल की डिस्प्ले के बारे में जिसमें आपको 6.82 इंचिस के एक एमुलेट डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी अगर बात करें इस मूबाल के स्क्रीन प्रटेक्शन की तो इस मूबाल में गुरिला ग्लास 5 इस स्क्रीन प्रटेक्शन आपको देखने को मिल जाएगी अगर बात करें इस मूबाल के वेट की तो यह मूबाल आपको 205 ग्राम के साथ एनेट फिल में काफी ज्यादा बलकि देखने को मिलेगा और इस मूबाल का रिफ्रेश रेट 120 हर्ट होगा तो ओवराल दिखाया है तो इस मूबाल में काफी बड़ी डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी और आपको इस मूबाल के डिस्प्ले में Content Watching Experience भी काफी अच्छा देखने को मिलेगा अब चलते हैं इस मूबाल का अगले segment के तरफ जिसमें हम बात करेंगे इस मूबाल के प्लैटफोर्म के बार अगर बात करें इस mobile के ग्राफिक्स की तो इस मुबाइल में इमोइटलिस ग्राफिक्स भी आपको इस mobile में crystal clear देखने को मिलेंगे और गेमिंग के वाक्त आपको heating issue और frame drop एकदम ना के बराबर देखने को मिलेगा और आप इस mobile में बड़े से बड़ा गेम एकदम smooth lag free भी रन कर पाएंगे तो overall देखा जातों यह mobile काफी अच्छा gaming phone होगा आप बात करते हैं इस mobile के main camera के जिसमें आपको 50, 50 और 64 megapixel का टबल camera setup आपको देखने को मिलेगा camera feature में इस mobile में HDR का feature भी होगा अगर बात करें main camera की video quality की तो आप इस mobile से 4K और 1080p में काफी अच्छी quality की photos और video shoot कर सकते हैं अगर बात करें selfie camera की तो इस mobile में 32 megapixel का front camera आपको देखने को मिलेगा और front camera की video quality भी 4K और 1080p होगी तो overall देखाया तो इस mobile का main camera और selfie camera दोने आपको एकदम तगड़े देखने को मिलेंगे और vloggers के लिए mobile काफी अच्छा रहेगा और आप इस mobile से काफी अच्छे खासे vlog shoot कर पाएंगे अब चलते हैं इस mobile का अगले segment के तरफ जिसमें हम बात करेंगे इस mobile के memory के बारे में सबसे बहले बात करते हूं इस mobile का card slot की तो इस mobile में card slot नहीं होगा internal memory 256GB में ही होगी अगर बात करें इस mobile के RAM की तो ये mobile बस आपको 12GB में ही देखने को मिलेगा अगर बात करें sound quality की तो इस mobile में एक अच्छी quality का stereo loudspeaker आपको देखने को मिलेगा और 3.5mm jack का feature इस mobile में नहीं होगा अगर बात करें fingerprint sensor की तो इस mobile में fingerprint sensor आपको under display देखने को मिलेगा अगर बात करें इस mobile के other sensors की तो आपको इस mobile में proximity, slim meter, compass जैसे सारे sensor भी देखने को मिल जाएंगे और gyroscope का dedicated sensor भी देखने को मिलेगा जो कि इस mobile का काफी अच्छा feature होगा अब बात करें इस mobile के battery के जिसमें आपको 5000mAh के काफी बड़ी LAPO battery आपको देखने को मिलेगी तो आप इस mobile में gaming एकदम non-stop कर पाएंगे और इस mobile का battery backup भी आपको काफी तगड़ा देखने को मिलेगा अगर बात करें इस mobile के charging की तो इस mobile में 100W के faster charging का feature आपको देखने को मिलेगा तो इस mobile में काफी तगड़ा battery segment होगा अगर बात करें इस mobile के कुछ common features की तो इस mobile में 3.2 Type-C USB port आपको देखने को मिलेगा और infrared port और NFC का feature भी इस mobile में होगा अब चलते हैं इस mobile के सबसे important segment के तरफ जिसमें हम बात करेंगे इस mobile के color price और release date की सबसे बहले बात करते हैं इस mobile के color की तो ये mobile आपको black, blue और red color में देखने को मिलेगा इंडिया में इस mobile का price 43,990 होगा अगर बात करें इस mobile के release date की तो ये mobile 13 November को इंडिया में release हो जाएगा तो दोस्ते इस mobile का सबसे बड़ा highlighting point होगा इस mobile का main camera और एक fast processor तो मेरे according अगर आपको एक अच्छे camera वाला gaming phone चाहिए तो आप ये mobile ले सकते हैं तो चलिए आप सबसे आकर में बारी आते हैं इस mobile के rating की तो इस mobile के सारे फीचरों को देखते हुए इस mobile के stone rating होगी 8 out of 10 अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like share जरूर करना और चैनल को subscribe करके bell notification को भी on कर लेना और comment करके बताने के आपको वीडियो कैसा लगा तब तक के लिए इतना ही मिलता है अगले वीडियो में